आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आ, हमारे जो जनरल मनोज पांडे हैं उन्होंने कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट बात बोली है। मैं चाहता हूं वो बात आप सुने क्योंकि ये काफ़ी ज़रूरी है हम सबके लिए, हमारी आर्मी के लिए। Indian army is the strongest in the world. India की इकलौती ऐसी आर्मी है, जैसे रशिया की आर्मी हमको फेल होती हुई दिख गई, Pakistan की आर्मी का हमको पता ही है, चाइनी China की भी आर्मी कोई सक्सेसफुल रेट उनका बहुत ही कम है क्योंकि Chinese are basically not warriors. लेकिन इंडियन आर्मी का टेस्ट हुआ है, रियल टेस्ट हुआ है, और हर वक्त इंडियन आर्मी देखा came out with flying colours. उसके बहुत सारे रीजंस भी मैंने बताए हैं क्योंकि हमारे आर्मी का ही बहुत डेमोक्रेटिक स्ट्रक्चर है और जिस तरीके से ट्रेनिंग होती है। मैंने एक नेशनल नेशनल ज्योग्राफिक चैनल पे एक डॉक्यूमेंट्री देखी थी बहुत पहले, तो उसमें यह बताया था कि इंडियन मिलिट्री एकेडमी में शीशे के टुकड़ों को हीरे बना देते हैं हम, ऐसे हमारी आर्मी काम करती है। मैंने खुद दोस्तों तीन चार बार एसएसबी दिया है, स्क्रीन आउट, सिलेक्शन ही नहीं हुआ। They take best of the best. अब जब इतने ब्रिलियंट ब्रेन्स आ रहे हैं वहां पे, इतने जबरदस्त, तो आप समझ लीजिए कि हमारी आर्मी कैसी होगी, वो कभी हारेगी नहीं, और यही होता है। लेकिन फिर भी जो चीज़ है वो चीज़ है और हमको कुछ चीज़ें तो समझनी पड़ेंगी ही। इसमें बहुत ज़्यादा टफ लैंग्वेज यूज़ की है यहाँ पे मनोज पांडे ने, तो मैं पीपीटी वाइज चलूंगा और आपको एक एक चीज़ का मतलब बता दूंगा और अभी आर्मी की क्या कंडीशन है वो भी बता दूंगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले देखिए, हम सबको पता है कि भारत China का इशू अभी तक सुलझा नहीं है और बैकग्राउंड में यहाँ पे भी China और Pakistan है। तो ये शानदार audio book diamond necklace strategy of India, ये जबरदस्त ऑडियो बुक आप जरूर सुने। और मेरा जो पर्सनल फेवरेट चैप्टर चैप्टर था वो है string of pearls and one belt one road strategy. इसमें आपको Pakistan प्लस ये पूरी स्ट्रैटेजी कैसे China घेर रहा है वो पता चल जाएगी। और इसको आप सुन सकते हैं Kukufm पे, जो कि भारत का number one audio show platform है। दस हजार से ज्यादा ऑडियो शो, पच्चीस लाख से ज्यादा पेड सब्सक्राइबर यहां पे आपको मिलेंगे। मैं पर्सनली Kukufm इसलिए सुनता हूं क्योंकि मेरी किताबों का खर्चा बच जाता है। और मेरी फेवरेट ऑडियो बुक अभी हाल ही में मैंने सुनी, खालिस्तानी षड्यंत्र, अमृतपाल का इशू बहुत ज्यादा चल भी रहा है और ये जबरदस्त ऑडियो बुक है, ठीक है। ये पर्सनल मेरी फेवरेट ऑडियो बुक थी, ठीक है। अभी दो नए फीचर्स है, स्लीप टाइमर मोड, आप ऑडियो शो का टाइम सेट कर सकते हैं, ड्राइव मोड, गाड़ी चलाते चलाते आप ऑडियो शो को सुन सकते हैं। अभी ऑफर चल रहा है SGS50, coupon code आपको SGS50 use करना है तो 99 का सब्सक्रिप्शन आपको 49 में मिलेगा, 50% ऑफ है, यानी कि 99 का सब्सक्रिप्शन 49 में फर्स्ट मंथ के लिए ये वैलिड है। तो डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में लिंक दिया है, लिंक को क्लिक करें, आपको डाउनलोड करें और जबरदस्त डिस्काउंट का फायदा उठाएं, आपको बहुत ज्ञान की प्राप्ति होगी। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं।
तो क्या हुआ है यहाँ पे? तो जनरल पांडे जो हैं, he was speaking at the second edition of DefTech India, ठीक है, जिसको ऑर्गेनाइज किया था PhD chamber of commerce and vision initiatives. अब यहाँ पे तीसरा साल है जब भारत और चीन का जो स्टैंड ऑफ है वो अभी तक सुलझा नहीं है, यही सच्चाई है। रशिया यूक्रेन वॉर और भारत और China को लेकर यहाँ पे मनोज पांडे ने काफी कुछ कहा है। क्या कहा है? Legacy challenges of unsettled border continue to engage the army and it is essential to process possess strategic deterrence instruments. यानी कि ये जो चैलेंजेस है ना, हमारे बॉर्डर अनसेटल्ड हैं और ये बहुत पहले से हैं। इसका चैलेंज हमको आप भी, आज भी देखने को मिल रहा है। एलएसी अभी तक China ने डिफाइन ही नहीं की, वो अभी तक ज्योग्राफिकल पैरामीटर्स को ही एलएसी मानता है कि ये पहाड़ यहां से जाती है, यहां से हमारी बॉर्डर शुरू होता है, ये नदी है, यहां से हमारा बॉर्डर शुरू होता है। कभी भी China उसको रिकॉग्नाइज करेगा ही नहीं। क्यों? China की स्ट्रैटेजी है कि वो आगे बढ़ता जाता है, अगर आप उसको नहीं रोकेंगे तो उस पूरे के पूरे एरिया को वो कब्जे में ले लेता है। तो यही जनरल मनोज पांडे ने बोला है कि भाई बहुत ज्यादा जरूरी है कि अब हम स्ट्रैटेजिक डेटरेंस इंस्ट्रूमेंट्स पे काम करें, और वो आज के जमाने के इंस्ट्रूमेंट, कन्वेंशनल वॉर गया, हालांकि उसको हम पूरी तरीके से नहीं बोल सकते कि वो गया, क्योंकि कन्वेंशनल वॉर भाई अभी भी आप देखो, सिंपल सी बात है, अगर लैंड पे यूज हो, लैंड पे लड़ाई हो रही है तो आप आयरन मैन को तो भेज नहीं दोगे, आपको सिपाहियों की ही जरूरत पड़ेगी। प्रेजेंट सिचुएशन अगर हम देखें तो भारत की दुनिया की सबसे ताकतवर आर्मी है, हम सबको पता है, ठीक है। तो स्ट्रैटेजिक डेटरेंस, डेटरेंस मतलब होता है एक तरीके से प्रिवेंशन, है ना। आपके पास इतनी ताकत है कि अगला आपके ऊपर आंख भी ना उठाए, ऐसा हिसाब किताब। तो हमको स्ट्रैटेजिक, अब ये स्ट्रैटेजिक जो वर्ड है ना, ये बहुत ही ज्यादा जरूरी है। कहां कहां पे कौन कौन से थिएटर्स ऑफ वॉर है, कहां कहां पे प्रॉब्लम हो सकती है, वहां पे लगाओ सारे के सारे, जितना भी नई चीजें लगा दो सब, ठीक है, बहुत ज्यादा जरूरी है, वरना तो बॉर्डर अनसेटल्ड होते रहेंगे और इसकी वजह से वाइडर कॉन्फ्लिक्ट। अगर बॉर्डर पे, बहुत बड़ी बात यहां पे बोल दी है कि अगर बॉर्डर पे कमजोरी हुई तो ये बहुत बड़े कॉन्फ्लिक्ट के रूप ले लेगा। कॉमन सेंस है, बॉर्डर क्या करता है, देशों को डिवाइड करता है, ये हिस्सा तुम्हारा, ये हिस्सा मेरा। अगर वहां पे कोई कमजोरी आपने दिखा दी तो अगला वाला इंसान आपके एरिया को अपने पास ले लेगा, सिंपल। तो इसके लिए बहुत ज्यादा जरूरी है कि हम स्ट्रैटेजिक डिटरेंस पे काम करें, राइट। आगे देखते हैं इन्होंने क्या बोला। It is important to recognize that infirmities in the border management can lead to a wider conflict. Infirmities मतलब वीकनेस, कि अगर मान लो कि जो बॉर्डर मैनेजमेंट में इतनी सी भी चूक हुई तो बहुत बड़ी इसकी कीमत चुकानी पड़ सकती है हमको, यह हमारे ऊपर ही बहुत भारी पड़ जाएगा। यह इनका इनडायरेक्ट कहना था, ठीक है। Therefore, the first imperative that comes across is that possession of strategic deterrence instrument is essential. तो इसको सही करना है, ले आओ स्ट्रैटेजिक। अब ये क्या है, कौन से इंस्ट्रूमेंट, आज की जो नई नई टेक ड्रोन्स, ठीक है, एआई, टेक, ये सारी चीजें जो देखिए कन्वेंशनल प्लस नीश टेक्नोलॉजीज, ये आपको मिलाना पड़ेगा, राइट। इन दोनों को आपको मिला के बॉर्डर पे लगा दो, फिर किसी की औकात नहीं है कुछ भी कर सके। ये चीज है। Our prolonged commitment in counter insurgency operation should not dull our conventional response preparedness. हमारी जो लगातार कमिटमेंट रहा है कि जो भी काउंटर इंसर्जेंसी ऑपरेशन चल रहे हैं भारत के अंदर, अब उसका मतलब ये नहीं कि जो हमारे कन्वेंशनल रिस्पॉन्स प्रिपेयर्डनेस है उसको कम कर दे, राइट। ये चीज है। आगे देखते हैं। He said conventional capabilities get defined by demands of terrain. बहुत इंपॉर्टेंट है। कन्वेंशनल कैपेबिलिटीज मतलब क्या है, ठीक है। सबसे पहले टरेन, कहां पे आप लड़ाई कर रहे हो, आप माउंटेन पे लड़ाई कर रहे हो, आप प्लेन्स पे लड़ाई कर रहे हो, आप जंगलों में लड़ाई कर रहे हो। अब जैसे काउंटर इंसर्जेंसी ऑपरेशंस की बात की तो आप जंगलों में लड़ाई करोगे, ठीक है। अब ये हैंड टू हैंड कॉम्बैट, या फिर जैसे यहां पे रशिया यूक्रेन वॉर में आपने देखा कि जो इन्फेंट्री है उसका बहुत बड़ा रोल था, एयरफोर्स का इतना रोल था ही नहीं, ना ही नेवी का रोल था, मेन इन्फेंट्री का रोल था, कन्वेंशनल, समझ रहे हो। तो टरेन पे डिफाइंड होती है कहां पे वॉर हो रहा है, थिएटर पे डिफाइंड होती है, स्ट्रैटेजी ऑफ एम्प्लॉयमेंट पे डिफाइंड होती है कि कहां पे एम्प्लॉय किया गया है, किन किन लोगों को एम्प्लॉय किया है, एंड द एडवर्सरी कैपेबिलिटीज कि भैया अगला वाला कितना खतरनाक है, उस पर डिपेंड करता है कन्वेंशनल कैपेबिलिटीज। यही तो है ही है, और उसी के हिसाब से आपको अपनी स्ट्रैटेजी बनानी होती है, right. Our existing inventory has a fair mix. अभी जो हमारे पास जितनी भी, चाहे इन्वेंट्री आप सब ले लो, आप आदमियों को भी, मतलब आप सिपाहियों को भी ले लो, आप हथियारों को भी ले लो, आप टेक को भी ले लो, तो अभी विंटेज और थिएटर स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट इनका मिक्स है। बहुत जरूरी बात है। विंटेज पुराना पुराना, भाई देखो आप वॉर अभी चल रहे हैं, आपको क्या लगता है वॉर नहीं चल रहा है? साइबर वॉर अभी भी चालू है। और ये जो युग में जीतेगा कौन? जो टेक में आगे है, STEM, science, tech, engineering, mathematics, simple. अगर आपके पास ये सारी चीजें हैं, कैपेबिलिटीज, आप जीत जाओगे। अभी जो नया वॉर है ना, वो कन्वेंशनल से आगे चला गया है। अब वो हथियार, तलवार, उन सबसे लड़ाई नहीं होती है। अब अब लड़ाई हो रही है टेक पे, अब लड़ाई हो रही है एआई पे। आर्मी इन्हीं को यूज कर रही है। अब बहुत एडवांस हो चुका है भैया सब कुछ, भयानक तरीके से। जो आप एवेंजर मूवी देखते हो ना, वही आने वाला फ्यूचर है एक तरीके से। तो अभी अगर हम इन्वेंट्री की बात करें तो theatre specific requirement, theatre specific कहां पे क्या चीज चाहिए। जैसे टैंक, टैंक को माउंटेन पे ले जाना बड़ा मुश्किल होता है, लेकिन आपको ले जाना पड़ेगा। अब उसके लिए आपको स्पेसिफिक बढ़िया टैंक चाहिए, छोटे टैंक चाहिए, जिन पे भी, जिनके भी भारत अभी काम कर भी रहा है और भारत खरीद भी रहा है, है ना। तो थिएटर स्पेसिफिक, जंगलों में आप टैंक नहीं ले जा सकते, तो वहां पे आपको छोटे हथियार चाहिए, वहां पे आपको ड्रोन्स की जरूरत पड़ेगी। थिएटर स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट बहुत ज्यादा जरूरी है। The pursuit to infuse technology into our war fighting system remains an enduring one, बहुत ज्यादा जरूरी है। टेक, यहां पे बेसिकली इनका कहना यही है कि आज की टेक्नोलॉजी जितना हो सके आर्मी को यूज करना चाहिए, एक भी कमजोरी हमको छोड़नी नहीं है, समझ रहे हो।
He also highlighted several critical takeaways from the ongoing Russia Ukraine war. ठीक है, तो अभी रशिया यूक्रेन वॉर से क्या-क्या हम सीख सकते हैं ये भी इन्होंने बताया। Relevance of hard power with land continue to be the decisive domain of warfare and that short swift war may be a flawed assumption are key lessons from the war. अभी भी आप लैंड पे जो वॉर होता है वही डिसाइसिव होता है। हम ही हम हैं तो क्या हम हैं, तुम ही तुम हो तो क्या तुम हो, ठीक है। तो ये एयरफोर्स और हमेशा आर्मी में होता है ना, कौन ऊपर कौन ऊपर, ठीक है। बट अभी भी अगर हम बात करते हैं कि जो लैंड पावर होती है ना उसको कोई बीट ही नहीं कर सकता, सिपाही युद्ध जितवाते हैं। लेकिन ये हम आजकल ये स्विफ्ट वॉर शॉर्ट वॉर हो गया है, ठीक है, कि फटाक से छोटे छोटे वॉर, मतलब इधर पे हमला करो जीत जाओ, जैसे रशिया ने किया। रशिया ने यही किया, रशिया को लगा कि इधर पे हमला करो जीत जाओ, उनकी कोई बड़ी स्ट्रैटेजी नहीं थी। जैसे बात जब भारत 1971 वॉर पे गया, जब 1971, 1971 का जब वॉर हुआ तो, अ, स्ट्रैटेजी क्या थी कि, अ, भारत शुरू से ही काम कर रहा था कि पूरे के पूरे बांग्लादेश को अलग कर देंगे, या फिर बहुत जरूरी है कि Pakistan के अत्याचारों से इन लोगों को बचाओ, तो उनकी स्ट्रैटेजी ही यही थी। लेकिन रशिया की क्या स्ट्रैटेजी रही? रशिया की पूरे यूक्रेन को कब्जाने की हो सकता है हो भी, लेकिन रही नहीं है। उनको लगा कि अभी शॉर्ट छोटे छोटे टाइम पे छोटी छोटी चीजें करो, जो कि इनको बहुत भारी पड़ गया। सबसे पहली बात तो ये, तो आपको बड़ा प्लान सोचना होगा, एक चीज तो ये, ठीक है, ये भी आगे भी देख लेते हैं। From the war which throws the need for India to be prepared for a full spectrum conflict. अगर फुल स्पेक्ट्रम कॉन्फ्लिक्ट होगा, Russia was not at all prepared. Russia की भूसी बिगाड़ दी है मार मार के यूक्रेन ने। एक सुपर पावर है रशिया। जब भी हम सुपर पावर की बात करते हैं तो अमेरिका के बाद रशिया आता है, बट what happens आप देख सकते हो। Other lessons he said are that long range precision fire proves that distance does not guarantee safety. साथ ही साथ ये भी कि जो distance, long range precision fire proof कि डिस्टेंस जरूरी नहीं है कि आप बैठे हो भारत में और उधर अमेरिका है, जैसे <laughs> अमेरिका के साथ हुआ था ना कि अमेरिका भारत बोल बोल के थक गया था, भैया आतंकवाद पे बिल, बिल भैया कुछ कर लो। क्लिंटन भैया तो पता नहीं कौन सा सस्ता नशा फूक के बैठे थे कि अरे ठीक है कोई बात नहीं, हम तो सात समुंदर पार बैठे हुए हैं, क्या ही हमको किसकी कितनी औकात है ना कि हमको मार दे। लेकिन वो आए, उसामा बिन उसामा मामा आए, चाचा आए और वो पूरा का पूरा प्लेन लेके घुस गए ट्विन टावर में। तब जाके ये जागे नींद से कि अरे बाप रे हम सेफ ही नहीं। तो यही बोला है यहाँ पे आर्मी ने कि भैया तुम बहुत दूर रहते हो, इसका मतलब ये नहीं है मिसाइलें लॉन्ग रेंज बन रही है, इंटर कॉन्टिनेंटल मिसाइल बन रही है, बैठे वो खत्म, खेल खत्म, कुछ नहीं। आगे आने वाले समय में मार्स तक पे <laughs> मिसाइलें चली जाएं, कुछ भी हो सकता है। So the need for dedicated strategy to win the war of narratives, the need to fight grey zone warfare. अच्छा, Grey जोन वॉरफेयर पे बहुत ज्यादा अभी बताया नहीं कि आखिर क्या ये क्या है, ठीक है। Are other lessons from the war, he said. Loiter munitions, advanced VSHORADS and manned unmanned systems have proved that air no longer remains the exclusive preserve of manned aircraft. ठीक है, कि यहाँ पे ये भी बोला है, एयरफोर्स पे भी बोला है कि भाई देखो ये ड्रोन्स हैं, लॉइटर, आपके पास पूरा का पूरा आसमान तुम्हारा, लेकिन उसके बावजूद आप जीत नहीं पा रहे हो, तो कहीं ना कहीं तो दिक्कत है। The most critical conclusion that we can draw for the Indian military is that self-sufficiency in critical technology and investment in R&D is an inescapable strategy imperative. बस खत्म, वही आत्मनिर्भर बन जाओ, जितना ज्यादा हो सके टेक पे इन्वेस्ट करो और आर्मी को दे दो, खत्म। तभी आप कोई भी वॉर जो है वो बहुत अच्छे से जीत सकते हो। Then need to find the right balance between the conventional and niche capability, जो कि मैंने आपको शुरू में ही बोल दिया था that while possession of rugged conventional system is a need for the Indian military theatre and terrains, it is imperative to possess counter niche capabilities as well. तो जब तक एक मिक्स नहीं होगा तब तक कुछ होगा नहीं। ये फिलहाल मैं सब आपको समझा ही चुका हूं। तो ये लेक्चर था, I hope आपको समझ में आया होगा। बाकी शानदार ऑडियो बुक आप Kukufm में सुन सकते हैं। और अभी आपको क्या करना है कि SGS50 coupon code आपको यूज करना है। 99 का subscription 49 में फर्स्ट मंथ के लिए वैलिड है। डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में लिंक दिया है, लिंक को क्लिक करें, आपको डाउनलोड करें और जबरदस्त डिस्काउंट का फायदा उठाएं। This is Siddhant Agnihotri signing off.